स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के सेकेंड ईयर सभी ट्रेड के लिए आज हम करेंगे यहाँ पे Part - 6। इससे पहले 5 पार्ट हम लोग कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ से जाके आप प्रीवियस पाँचों पार्ट देख सकते हैं। टोटल जो 418 क्वेश्चन की सीरीज है nimi की, उसी के क्वेश्चंस हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में हमने आपके लिए प्रिपेयर किए हैं। अगर आपको सिर्फ इंग्लिश ही देखना है तो इंग्लिश के ऑलरेडी Part - 1 टू Part - 11 हमने बना रखे हैं, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। ये आप ही लोगों के डिमांड पे हिंदी इंग्लिश में हमने प्रिपेयर किया अलग से। चैनल पे नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट होगी चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, और वीडियो थोड़ी सी पसंद आती है तो आप लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपके बिना लाइक वीडियो आगे कभी नहीं बढ़ सकती। प्लीज़ लाइक बटन दबा दीजिए। आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। 5 पार्ट तक हम लोगों ने 125 क्वेश्चन कर लिए हैं। आज ये छठा पार्ट है एंड डेली बेसिस पे हम आपको कम से कम 3 पार्ट प्रोवाइड करेंगे सुबह से लेकर शाम तक में, जिससे आपका एग्जामिनेशन से पहले पहले, वैसे एग्जामिनेशन से पहले तो हम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हमें लगा शायद 18 से एग्जाम होगा, बट आप सेकेंड ईयर के एग्जाम पहले हैं, इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं जल्दी से जल्दी आपका कंप्लीट करवा दें, जिससे आप, अब हम आपसे एक प्रॉमिस लेंगे कंप्लीट कराने के बाद कि आप 25 में 25 पूरे सही करके आएंगे, जिस तरह से प्रीवियस ईयर में कैंडिडेट्स ने किए थे। अब यहाँ पे 126 नंबर क्वेश्चन है, what is the process of formally introducing oneself called. औपचारिक रूप से अपना परिचय देने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो अगर औपचारिक रूप से फॉर्मली आप खुद को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसे कहते हैं सेल्फ इंट्रोडक्शन यानी आत्म परिचय। अगला क्वेश्चन है 127, a good self introduction will help in making a decision. एक अच्छा आत्म परिचय, एक अच्छा खुद का परिचय किस चीज़ के निर्णय लेने में मदद करेगा? चैटिंग यानी बातें करने में, ट्रांसफ़र स्थानांतरण करने में, हायरिंग यानी नियुक्ति करने में, या फैमिली यानी परिवार। राइट आंसर है a good self introduction will help in making a hiring decision. Next है all of us space on completion of the course. हम सभी जब कोर्स पूरा हो जाता है, सपोज करिए आप ITI कर रहे हैं, कोर्स पूरा होने के बाद आप क्या करेंगे? फील बोर्ड, उबन महसूस करेंगे, सर्च फॉर जॉब, जॉब खोजना शुरू करेंगे, फील रिलैक्स, आराम महसूस करेंगे एकदम, फील फ्री, स्वतंत्र महसूस करेंगे। क्या करेंगे? देखिए अभी हमारी आपकी जो अगर आप ITI कर रहे हैं तब आपकी ये स्वतंत्र महसूस करने की या रिलैक्स करने की नहीं है। अब आपको उसके बाद या तो हायर स्टडी करनी या तो जॉब सर्च करनी, जिससे आप कुछ एक्सपीरियंस गेन कर पाएँ। तो राइट आंसर क्या होगा? बी, कोर्स कंप्लीट होने के बाद हमें जॉब सर्च करनी होती है। 129 है यहाँ पे, ITI trainees meet industry professionals during. जो ITI के प्रशिक्षु हैं वो इंडस्ट्री के प्रोफेशनल जो हैं उनसे कब मिलते हैं? इंटर्नशिप एंड अप्रेंटिसशिप के दौरान, पर्सनल ट्रैवल के दौरान यानी व्यक्तिगत यात्रा के दौरान, शॉपिंग यानी खरीदारी के दौरान, या ड्यूरिंग इंटरव्यू साक्षात्कार के दौरान। राइट आंसर क्या है? ITI के ट्रेनीज जब अप्रेंटिसशिप करने जाते हैं तब वहाँ पे वो इंडस्ट्री का उनका पहला एक्सपीरियंस होता है एंड वहाँ पे बहुत सारे प्रोफेशनल्स से मिलते हैं इंटर्नशिप या अप्रेंटिसशिप के टाइम पे।
अगला क्वेश्चन है, a good self introduction help to make. एक गुड सेल्फ इंट्रोडक्शन मतलब एक अच्छा आपका परिचय क्या बनाने में मदद करता है? नेगेटिव यानी नकारात्मक प्रभाव डालता है, मनी यानी पैसे, गुड पॉजिटिव इंप्रेशन एक अच्छा सकारात्मक प्रभाव, या ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट यानी नियुक्ति का प्रस्ताव। तो गुड सेल्फ इंट्रोडक्शन क्या करता है? आपका एक गुड पॉजिटिव इंप्रेशन बनाता है। नेक्स्ट है 131, self introduction should show how space you are. जब आप अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन दे रहे हो, खुद का परिचय दे रहे हो, तो ये दिखाना चाहिए कि आप डल यानी सुस्त हैं, कॉन्फिडेंट यानी आत्मविश्वास से भरे हुए हैं, एंग्री यानी नाराज़ हैं, वीक यानी कमज़ोर हैं। क्या दिखना चाहिए? जब भी आप सेल्फ इंट्रोडक्शन दें तो दिखना चाहिए कि आप बहुत कॉन्फिडेंट हैं। अगला question, a quick summary of yourself is called an. एक क्विक समरी, अपने बारे में एक संक्षिप्त सारांश, क्विक समरी को क्या कहा जाता है? एंग्री टोन यानी गुस्से वाला स्वर, इजी स्पीच आसान भाषण, एलिवेटर पिच या इमोशनल टॉक यानी भावनात्मक बातें, उसे हम कहते हैं एलिवेटर पिच। अपने बारे में एक संक्षिप्त सारांश जो दिया जाता है, जनरली कहा जाता है थर्टी सेकेंड में अगर आप अपना खुद का परिचय दे देते हैं कंप्लीट, तो उसे कहते हैं एलिवेटर पिच। एलिवेटर मतलब होता है लिफ्ट एंड पिच का मतलब होता है लिफ्ट ऊपर गई, ठीक है, कोई आपके साथ लिफ्ट में चढ़ा, ऊपर गई, ऊपर पहुंचते पहुंचते ऊपर पहुंचे नीचे आए, उस दौरान आप जो हैं उसे अपना कंप्लीट इंट्रोडक्शन दे दें, ठीक है, उसी को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, introducing oneself in a smart and powerful way in just thirty seconds is called. देखिए आ गया ना थर्टी सेकेंड, केवल तीस सेकेंड में स्मार्ट और शक्तिशाली तरीके से अपना परिचय देने को कहा जाता है। Elevator pitch, brief case, speech या क्विक कॉल, तो इसे हम कहते हैं एलिवेटर पिच, ठीक है। Quick self introduction is called elevator pitch. अगला क्वेश्चन है 134, the most frequently asked question in an interview is. एक साक्षात्कार में सबसे अधिक बार पूछे जाने वाला प्रश्न है। टेल मी अबाउट योरसेल्फ, मुझे अपने बारे में बताओ। फीडबैक, प्रतिपुष्टि। व्हाट इज क्वारंटाइन, क्वारंटाइन क्या है, या वेयर इज माई पेन, मेरी पेन कहाँ है, कलम कहाँ है। तो सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है? टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में कुछ बताओ। नेक्स्ट है 135 number question, everything about a person on the internet like profile on Facebook, Twitter and Instagram is called. Internet पर किसी व्यक्ति के बारे में सब कुछ, जैसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर प्रोफाइल को क्या कहा जाता है? ऑनलाइन प्रोफाइल और digital footprint, social media, ecosystem या नेटवर्किंग, क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं ऑनलाइन प्रोफाइल और डिजिटल फुटप्रिंट।
136 है यहाँ पे, identify the professional networking platform from the given options. दिए गए में से प्रोफेशनल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म की पहचान करनी है आपको। Facebook, Snapchat, LinkedIn, WhatsApp. Right answer क्या है यहाँ पे? लिंक्डइन। लिंक्डइन क्या है? एक प्रोफेशनल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है। बाकी तीनों क्या हैं आपके? सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। 137 नंबर क्वेश्चन है, when you explore LinkedIn to know about companies, its employers, get industry updates etcetera, you are exploring it. जब आप कंपनियों के बारे में जानने के लिए लिंक्डइन को एक्सप्लोर करते हैं तो इसका नियोक्ता, उद्योग अपडेट प्राप्त करें आदि, आप इसकी अगर खोज कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? नन यानी कुछ भी नहीं, नेटवर्किंग कर रहे हैं, बिल्डिंग योर ब्रांड, अपने ब्रांड का निर्माण कर रहे हैं, या एज ए रिसर्च टूल। तो आप क्या कर रहे हैं, उसका एज ए रिसर्च टूल उसे आप एक्सप्लोर कर रहे हैं, ठीक है। Exploring it as a research tool, एक रिसर्च कर रहे हैं आप, चीज़ों के बारे में पता लगा रहे हैं आप, ठीक है। 138 नंबर क्वेश्चन है, when a person is given information about how he she is doing in an effort to reach a goal, it is called. जब किसी व्यक्ति को ये जानकारी दी जाती है, वह देता है, ठीक है, कि वह किसी लक्ष्य तक पहुंचने के प्रयास में कैसा कर रहा है, आप जानकारी दे रहे हैं किसी को, तो उसे क्या कहा जाता है? वेरिफिकेशन यानी सत्यापन, आर्गूमेंट यानी बहस, फीडबैक यानी प्रतिक्रिया, फाइटनिंग यानी डरावना। तो उसे कहा जाता है फीडबैक। जैसे आप लोग जब पढ़ते रहते हैं एंड आपके टीचर आपको कहते हैं कि आप जो है अपना जो आपका एग्ज़ाम है उसे टॉप करने की तरफ आप सही रास्ते में बढ़ रहे हैं या इतने परसेंट आप कंप्लीट कर चुके हैं, तो उसे एक फीडबैक कहते हैं कि आपके टेस्ट के बाद टीचर ने ऐसा फीडबैक दिया कि आपको ज़्यादा मेहनत करनी है या कम मेहनत करनी, कैसे मेहनत करनी है उस चीज़ को, ठीक है। नेक्स्ट है giving information in a manner that does not attack a person but brings possible changes to the behaviour is called. ऐसी जानकारी देना जिससे किसी व्यक्ति पर अटैक ना हो, हमला ना हो, लेकिन व्यवहार में संभावित बदलाव आए, उसे क्या कहते हैं? सजेशन यानी सुझाव, प्लीजिंग, इफेक्टिव फीडबैक यानी प्रभावी प्रतिक्रिया, या नन। तो उसे हम कहते हैं एक इफेक्टिव फीडबैक। एक आप इफेक्टिव फीडबैक दीजिए, मतलब उसे चिल्लाइए मत, उस पर अटैक मत करिए, मारिए मत। जैसे जस्ट टीचर स्टूडेंट का एग्जांपल ले सकते हैं आप। अगर स्टूडेंट ने किसी चीज़ में गलती की है और नहीं पढ़ पाया, नहीं समझ पाया चीज़ों को, तो आप उसे प्रॉपर एक फीडबैक दीजिए एंड उसे समझाइए जिससे वो आने वाले टाइम में अच्छा कर सके, ठीक। नेक्स्ट है question, when your instructor decides to cancel the industry visit you feel. जब आपका जो प्रशिक्षक हैं वो उद्योग यात्रा को रद्द करने का निर्णय लेते हैं तो आपको लगता है, आप कंफ्यूज यानी फील कंफ्यूज फील करते हैं, फील डिसअपॉइंटेड निराशा अनुभव करते हैं, फील स्ट्रेस्ड परेशान लगते हैं, या जंप्स इन हैप्पीनेस खुशी में कूदने लगते हैं। तो जब भी ट्रिप कैंसिल होती है तो आपको क्या लगता है? आप डिसअपॉइंट यानी निराश फील करते हैं, ठीक है, फील डिसअपॉइंटेड।
नेक्स्ट है question, when others observe you and share what they feel about your performance they, जब अन्य लोग आपको देखें और आपके प्रदर्शन के बारे में जो महसूस करते हैं उसे साझा करते हैं तो वह want to make you feel bad, आपको बुरा महसूस कराना चाहते हैं, डोंट लाइक यू, आपको पसंद नहीं करते, आर योर एनिमीज़, आपके दुश्मन हैं, या are giving you feedback for improvement, आपको सुधार के लिए क्या कर रहे हैं, प्रतिक्रिया दे रहे हैं। तो यही यहाँ पे राइट आंसर है कि अगर आपको देखते हैं ना आपके प्रदर्शन के बारे में जो भी महसूस किया उन्होंने, जो भी फील किया उसे अगर साझा कर रहे हैं तो वो क्या है, एक तरह का फीडबैक है आपको इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूव करने के लिए। नेक्स्ट है question, an employee gets feedback from supervisors, HR and other colleagues to. एक कर्मचारी को पर्यवेक्षकों, मानव संसाधन और आ, से प्रतिक्रिया जो मिलती है अन्य साथियों की, उसे क्या कहते हैं? इम्प्रूवमेंट के लिए मिलती है, फील बैड यानी बुरा कर, बुरा लगने के लिए मिलती है, बी इंसल्टेड अपमानित हुआ जाता है, या फील अनकंफर्टेबल, अनकंफर्टेबल फील करिए। तो एच आर एंड कलीग्स जो देते हैं वो इम्प्रूव करने के लिए देते हैं, सुधार करने के लिए देते हैं आपको फीडबैक, ठीक है। नेक्स्ट है question, negative feedback is usually given. जो नेगेटिव यानी नकारात्मक फीडबैक है वो कैसे दिया जाना चाहिए, दिया जाता है? कंस्ट्रक्टिवली यानी रचनात्मक तरीके से, टू डिस्करेज हतोत्साहित करने के लिए, to hurt the receiver, receiver को चोट पहुंचाने के लिए, या टू डिमोरलाइज यानी मनोबल गिराने के लिए। तो हमेशा नेगेटिव फीडबैक कंस्ट्रक्टिवली दिया जाना चाहिए जिससे सामने वाले का मनोबल भी ना गिरे एंड उसे लगे कि यस हमें सुधार करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है 144, to improve your listening skills and become a better communicator you need to. अपने सुनने के कौशल में सुधार करने और एक बेहतर संचारक बनने के लिए आपको किसकी आवश्यकता है? स्टार्ट लिसनिंग एक्टिवली, सक्रिय रूप से सुनना शुरू कर दें, इग्नोर लिसनिंग, सुनने पर ध्यान ना दें, बी इंडिफरेंट, अलग बने, या लिसनिंग पार्शली, आंशिक रूप से सुने। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका स्टार्ट लिसनिंग एक्टिवली। आप सक्रिय रूप से सुनना शुरू कर दें, आपकी लिसनिंग स्किल ऑटोमेटिक सुधर जाएगी एंड आप एक अच्छे कम्युनिकेटर भी बन पाएंगे, क्योंकि कम्युनिकेशन में सिर्फ कहना नहीं होता, सुनना कहना दोनों अगर आप अच्छा कर रहे हैं तभी आप एक अच्छे कम्युनिकेटर हैं। अगला क्वेश्चन है 145, your assignment is not like that of the others in your class, why are not you studying is an example of. आपका जो असाइनमेंट है, आप, आपका जो असाइनमेंट है, सॉरी सिक्योरिटी दादा आके शायद सीटी बजा के गए, रात का टाइम है। आपका जो असाइनमेंट है आपकी कक्षा के अन्य लोगों की तरह नहीं है, तुम पढ़ाई क्यों नहीं कर रहे हो, ये किसका एग्जाम्पल है? पॉजिटिव फीडबैक है, एक सकारात्मक प्रतिक्रिया है, इनकरेजिंग कमेंट है, एक उत्साहजनक टिप्पणी है, नेगेटिव फीडबैक नकारात्मक प्रतिपुष्टि या प्रतिक्रिया है, या यूजुअल कमेंट एक नॉर्मल सामान्य टिप्पणी है। तो देखो अगर आपको ये कहा जाए कि आपका असाइनमेंट बाकियों की तरह क्लास में नहीं है, आप पढ़ाई क्यों नहीं करते हैं, तो ये एक नेगेटिव फीडबैक है, आपको इस पर फिर आगे पढ़ाई करनी चाहिए, ध्यान देना चाहिए।
146 नंबर क्वेश्चन है, giving positive comments followed by suggestions for improvement and closing with positive comment is called. देखिए, सकारात्मक टिप्पणियों के बाद सुधार के लिए सुझाव देना और सकारात्मक टिप्पणियों के साथ समापन करना क्या कहलाता है? नेगेटिव फीडबैक कहलाता है, लिसनिंग टेक्निक कहलाता है, Berger, sorry, burger feedback technique कहलाता है या पॉजिटिव फीडबैक। तो इसे हम कहते हैं बर्गर फीडबैक टेक्निक। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड इसे बर्गर इसलिए कहते हैं, आप लोगों ने अगर बर्गर खाया होगा, नीचे एक ब्रेड वाला पोर्शन होता है, ऊपर होता है एंड बीच में आपको फिर बाकी मटेरियल्स भरे होते हैं। तो यही है, एक आपने पहले क्या दिया, पॉजिटिव कमेंट्स दिए, ठीक है, सजेशंस दिए, फिर से आपने एक सकारात्मक टिप्पणी दी, पॉजिटिव कमेंट से उसको ख़त्म किया। तो इसी को क्या कहते हैं, बर्गर फीडबैक टेक्निक। अगला क्वेश्चन है, when you provide feedback tell the listener that you are providing. जब आप एक फीडबैक प्रदान करते हैं तो श्रोता को बताएं, सामने वाले को बताएं कि आप क्या प्रदान कर रहे हैं। नेगेटिव फीडबैक यानी नकारात्मक प्रतिपुष्टि दे रहे हैं, कमेंट यानी टिप्पणी दे रहे हैं, कॉन्स्ट्रक्टिव फीडबैक फॉर इम्प्रूवमेंट यानी सुधार के लिए एक रचनात्मक प्रतिक्रिया दे रहे हैं, या सजेशन यानी सुझाव दे रहे हैं। तो देखिए, जब भी आप किसी को फीडबैक प्रोवाइड करें तो आप उसे बता दें कि देखो आप इसे अदर वे में मत लेना, जो जो अच्छा लगे उसको अच्छा बोलिए, जो लगे सुधार करना उसको बोलेंगे सुधार करना है, तो उसी को आप कहते हैं कंस्ट्रक्टिव फीडबैक दे रहे हैं आपके इम्प्रूवमेंट के लिए, इसे आप गलत मत समझिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 148, self reflection is the process of. आत्म प्रतिबिंब या आत्म रिफ्लेक्शन मतलब क्या होता है, खुद के अंदर झांकना, ठीक है। किसकी प्रक्रिया है? कमेंटिंग यानी टिप्पणी की, लुकिंग इनवर्ड यानी अंदर की ओर देखने की प्रक्रिया है, फीडबैक यानी जस्ट प्रतिक्रिया है, या लुकिंग फॉरवर्ड यानी आगे की तरफ देखने की प्रक्रिया है। तो सेल्फ रिफ्लेक्शन मतलब होता है अगर आपको खुद के अंदर देखना है, आपके अंदर की कमियों को आपको सच में जानना है, तो उसे कहते हैं सेल्फ रिफ्लेक्शन या लुकिंग इनवर्ड, ठीक है। अगला क्वेश्चन 149, when we take time to think and pay attention to our thoughts, emotions, decisions and behaviour, it is called. जब हम सोचने और अपने विचारों, भावनाओं, निर्णयों और व्यवहार पर ध्यान देने के लिए समय निकालते हैं तो इसे कहा जाता है कॉन्स्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म यानी रचनात्मक आलोचना, पॉजिटिव फीडबैक सकारात्मक प्रतिक्रिया, नेगेटिव फीडबैक नकारात्मक प्रतिपुष्टि, या सेल्फ रिफ्लेक्शन यानी आत्म प्रतिबिंब। तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, सेल्फ रिफ्लेक्शन यानी आत्म प्रतिबिंब, ठीक है। अब इसमें ये बात आती है कि जैसे सेल्फ रिफ्लेक्शन अभी हम लोग जो पीछे देखे कि अपने विचार, अपने भावनाएं, अपने निर्णय, अपना व्यवहार, इन सब में जब आप सोचें कि क्या आप कहीं गलत हैं, कहीं सही हैं और क्या सुधार सकते हैं, इसी को कहते हैं सेल्फ रिफ्लेक्शन।
अगला क्वेश्चन है 150, identifying things that are under our control and those that are not under our control helps us to be. उन चीज़ों की पहचान करना जो हमारे नियंत्रण में है और जो हमारे नियंत्रण में नहीं है, हमें किस में मदद करेगा? मोर सेल्फ अवेयर, ज़्यादा अधिक जागरूक होने में, पीसफुल यानी शांतिपूर्ण होने में, नन यानी कोई भी नहीं, या डिस्करेज्ड यानी हतोत्साहित। तो अगर आपको ये पता है क्या चीज़ आपके कंट्रोल में है, क्या आपके कंट्रोल के बाहर है, तो उसी को कहते हैं मोर सेल्फ अवेयर। जैसे कोई आप तैयारी कर रहे हो, आपके कंट्रोल में क्या है? सिर्फ आपके कंट्रोल में पढ़ाई है, रिजल्ट आपके कंट्रोल में नहीं। पढ़ाई आप अच्छी करिए, रिजल्ट अच्छा आएगा। आप पहले से मत सोचिए कि मेरे 90% आएंगे कि 95 आएंगे। आप सिर्फ पढ़ाई करिए, 95 100% वाली पढ़ाई करिए, परसेंटेज ज़रूर आएंगे। ठीक है, ये हो गए 150 क्वेश्चन। अब आती है आपकी बारी। हमने बोला था कि आपसे लास्ट में एक क्वेश्चन हम पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना है। तो हमारा क्वेश्चन ये है आपसे कि किसी भी चीज़ को हैबिट बनाने के लिए कितने दिनों तक अगर आप उस काम को करते हैं तो वो हैबिट बन जाती है। जो भी राइट आंसर हो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी पहले हम ऑप्शंस दे के पूछते थे, अब इस तरह हम नहीं पूछते, जिससे कि आप लोग थोड़ा सा और दिमाग पे जोर लगा के आंसर करें। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट किए रहेंगे तो आपको आने वाली सारी अपडेट्स और वीडियोज़ मिलती रहेंगी। टेलीग्राम चैनल है Tech Study ITI, वहाँ भी आप जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी हम सारी अपडेट आपके साथ शेयर करते रहते हैं। Thank you very much, मिलते हैं आपके साथ अगले पार्ट में।